हलो एवरीवरन, बेलकम बैक टू माई चैनल सिंपल हों टिप्स लड़कियों को नेल पेंट लगाना कितना पसंद है ये हम सभी जानते हैं कई बार ऐसा होता है कि हमें किसी खास मौगे पर जाना होता है और नेल पेंट का कलर हमारे ड्रेस के साथ मैच नहीं होता है तो ऐसे में हम सोचते हैं कि चलो इसको जल्दी से हम रिमूब करके दूसरा नेल पेंट मैचिंग का लगा लेते हैं लेकिन पता चलता है कि हमारे पास तो नेल पेंट रिमूबर खतम हो चका है उसकी बोटल खाली पड़ी है तो ऐसे में हमें option पता होना चाहिए कि और कौन-कौन सी ऐसी चीजे हमारे घर पर ही होती है कि जिससे हम nail paint remove कर सकते हैं मेरे साथ भी एक बार ऐसा हुआ था तभी मैंने बहुत सारे post पढ़े बहुत सारे option तला से तो उसमें बहुत सारे चीजे बताई हुई थी कि इन सारे चीजों को यूज करके आप remove कर सकते हैं तो मैंने सब को try और tested किया लेकिन कुछी चीजे हैं जो की कारगर हुई तो उन्हीं चीजों के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन सी ऐसी चीजे हैं जिसको की आप यूज करके और nail pen को बाकर ही remove कर सकते हैं और effective भी है तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने toothpaste try किया ये तो बिल्कुल भी कारगर नहीं हुआ दूसरी चीज मैंने सिरका और lemon को मिला करके भी try किया ये भी बिल्कुल effective नहीं है तीसरी चीजे मैंने water में थोरा सा hydrogen peroxide equal मातरा में लेकर भी try किया ये भी effective नहीं हुआ तो कौन ऐसी चीजे हैं जो की effective है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ फ्रेंट पहला option है पर्फ़्ुम का आपको इसा भी पर्फ़्ुम ले सकते हैं चाहे वो मेन का हो या भी मेनка एनी brand का पर्फ़्ुम ले सकते हैं आपको एक cotton ball लेना है उसके उपर पर्फ़्ुम को स्प्रे करना है और उस cotton ball को आपको नेल के उपर रखते ना है और हलके हाथों से रब करना है और रब करते ही देखेंगे नेल पेंट बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन हो रहा है यह बिल्कुल नेल पेंट रिमूबर के तरह ही काम करता है यह मेरा सबसे फेब्रेट तरीका है अगर नेल पेंट रिमूबर कभी ना हो तो आप पर्फ्यूम से बिल्कुल उसी तरह से हटा सकते हैं देखे फ्रेंड कुछी सकेंड में नेल पेंड बिल्कुल रिमूब हो गया है अगर आपके पास पर्फ्यूम नहीं है तो दूसरा ओप्सन है डियूद्रेंट का यह भी सेम पर्फ्यूम के जैसा ही वर्ग करता है तो आपको सेम एक कॉटन बॉल लेना है उसके उपर डियूद्रेंट को स्प्रे करना है और इस कॉटन बॉल को आपको नेल के उपर हलकी हाथों से रब करना है तो आप देखेंगे कि कुछी सकेंड में नेल पेंड धीरे धीरे निकल रहा है परफ्यूम के केमपरिजन में यह थोड़ा स्लो बर्क करता है परफ्यूम से इससे भी फास्ट निकल जाता है अगर यह दोनों चीजें आपके पास नहीं है तो तीसरा ओप्षन आप यूज कर सकते हैं तीसरे ओप्षन के लिए आपको नेल पेंड यूज करना है और नेल पेंड तो आपके पास होगा ही नेल पेंट की जगा आप नेल पेंट के उपर जो टॉप कोट लगाते हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो आपको कोई सा भी नेल पेंट लेना है और इस नेल पेंट के उपर एक कोट लगा देना है नेल पेंट का कोट ज्यादा मोटा ना लगाएं बिल्कुल पतला लगा सकते हैं और इसको ड्राइ नहीं होने देना है इंस्टैंटली इसको लगाते ही किसी भी कॉटन से आप पोच लीजिए और यह देखिए बिल्कुल कॉटन लगाते ही नेल पेंट अच्छी तरह से रिमूव हो रहा है अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत नेल पेंट अभी भी रह गया है तो आप दुबारा एक कोट और इसके उपर लगा दें और उसके बाद बापस कॉटन से आप इसको पोच लें इस तरह से आप देखेंगे कि सारा नेल पेंट जो है वह रिमूव हो गया है फिरेंड ये वीडियो बिल्कुल भी एडिटेट नहीं है मैं पूरा प्रॉसेस इसको आपको दिखा रही हूँ तो आपको इन तीनों आपसन में जो भी अच्छा लगे जो भी बेहतर हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं ये बहुत ही काम की टिप्स है कभी कबार हमें इसकी जरूरत पढ़ती है तो हमें ये आपसन पता होना चाहिए तो आपने देखा कि तीनों तरीके से बिल्कुल नेल पेंट अच्छी तरह से रिमूब हो गया है तो आप भी इन आपसन को अपलाई करें और अपना एक्सपिरियंस हमारे साथ जरूर शेयर करें फ्रेंड्स मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूं तो अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी तो फ्रेंड्स आपसे जल्दी मिलती हूँ एक और यूजफूल वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो बाई